इफिसियों इफिसियों अध्या एक उसने हमें मसी के रूप में स्वर्ग के छेत्र में हर तरह के आशिरवाद दिये हैं संसार की रचना से पहले ही परमेश्वर ने हमें जो मसी में स्थीत हैं अपने सामने पवित्र और निर्दोष बनने के लिए चुना हमारे प्रती उसका जो प्रेम है उसी के कारण उसने इश्व मसी के द्वारा हमें अपने बेटों के रूप में स्विकार किया जाने के लिए नियुक्त किया यही उसकी इच्छ थी और यही प्रयोजन भी था उसने ऐसा इसले किया कि वह अपनी महिमा मैं अनुगरा के कारण स्वय को प्रसंशित करे उसने इसे हमें जो उसके प्रिय पुत्र में श्थीत हैं मुक्त भाव से प्रदान किया उसकी बलिदानी मृत्यू के द्वारा अब हम अपने पापों से छुटकारे का आनंद ले रहे हैं उसके संपन अनुगरा के कारण हमें हमारे पापों की शमा मिलती है अपने उसी प्रेम के अनुसार जिसे वा मसी के द्वारा हम पर प्रगट करना चाहता था उसने हमें अपनी इच्छा के रहस्य को बताया है जैसा कि मसी के द्वारा वा हमें दिखाना चाहता था परमेश्वर की यह योजन थी कि उचित समय आने पर स्वर्ग की और प्रिथ्वी पर की सभी वस्तों को मसी में एकत्र करे सब बातें योजना और परमेश्वर के निरने के अनुसार की जाती हैं और परमेश्वर ने अपने नीजी प्रयोजन के कारण ही हमें उसी मसी में संत बनने के लिए चुना है या उसके अनुसार ही हुआ जिसे परमेश्वर ने अनादिकाल से सुनिश्चित कर रखा था ताकि हम उसकी महमा की प्रसंशा के कारण बन सकें हम यानि जिनोंने अपनी सभी आशाएं मसी पर केंद्रित कर दी हैं जब तुमने उस सत्य का संदेश सुना जो तुमारे उद्धार का सूसा मचार था और जिस मसी पर तुमने विश्वास किया था तो जिस पवित्रा आत्मा का वचन दिया था मसी के माध्यम से उसकी चाप परमेश्वर के द्वारा तुम लोगों पर भी लगाई गई वह आत्मा हमारे उत्रधिकार के भाग की जमानत के रूप में उस समय तक के लिए हमें दिया गया है जब तक की वह हमें जो उसके अपने हैं पूरी तरह छुट कारण नहीं दे देता इसके कारण लोग उसकी महिमा की प्रसंशा करेंगे इसलिए जब से मैंने प्रभु इश्व में तुमारे विश्वास और सभी संतों के प्रती तुमारे प्रेम के विश्य में सुना है मैं तुमारे लिए प्रमेश्वार का धन्यवाद निरंतर कर रहा हूँ अपनी प्रात्नों में मैं तुमारा उलेख किया करता हूँ मैं प्राथन किया करता हूँ कि हमारे प्रभुईश्य मसी का परमेश्वर तुम्हें विवे और दिव्य दर्शन की ऐसी आत्म की शक्ति प्रदान करे जिससे तुम उस महमावान परम पिता को जान सको मेरी विनिती है कि तुमारे हिर्दय की आँखें खुल जाएं और तुम प्रकाश का दर्शन कर सको ताकि तुम्हें पता चल जाए कि वह आशा क्या है जिसके लिए तुम्हें उसने बुलाया है और जिस उत्रधिकार को वह अपने सभी लोगों को देगा वह कितना अध्वू कि लिए उसकी शक्ति अतुल नियरूप से कितनी महान है यह शक्ति अपनी महान शक्ति के उस प्रयोग के समान है जिसे उसने मसी में तब काम में लिया था जब मरे हुऊ में से उसे फिर से जिला कर स्वर्ग के छेत्र में अपनी दाहिनी और बिठा कर सभी शाषकों, अधि पुताओं तता हर किसी ऐसी शक्तिशाली पद्वी के उपर इस्थापित किया था जिसे ना केवल इस यूग में बलकि आने वाले यूग में भी किसी को दिया जा सकता है। परमेश्वर ने सब कुछ को मसी के चर्णों के नीचे कर दिया और उसी ने मसी को कलीशिया का सर्वोत शिरुमनी बनाया। कलीशिया मसी की दे है और सब वीधियों से सब कुछ को उसकी पूनता ही परिपून करती है। इफिसियों अध्यायदो एक समय था जब तुम लोग उन अपराधों और पापों के कारण आध्यात्मिक रूप से मरे हुए थे। जिनमें तुम पहले संसार के बुरे रास्तों पर चलते हुए और उस आत्मा का अनुसरन करते हुए जीते थे जो इस धर्ती के उपर की आत्मिक शक्तियों का स्वामी है। वही आत्मा अब उन व्यक्तियों में काम कर रही है जो परमेश्वर की आज्या नहीं मानते। एक समय हम भी उनी के बीच जीते थे और अपनी पापपुन प्रकृती की भौती के च्छाओं को त्रिफ्ट करते हुए अपने हिर्देयों और पापपुन प्रकृती की आवश्यक्ताओं को पूरा करते हुए संसार के दूसरे लोगों के समान परमेश्वर के क्रोध के पा परंड हम आध्यात्मिक रूप से अभी मरे ही हुए थे, मसी के साथ साथ उसने हमें भी जीवन दिया, परमेश्वर के अनुगरा से ही तुम्हारा उधार हुआ है, और क्योंकि हम इश्व मसी में हैं, इसलिए परमेश्वर ने हमें मसी के साथ ही फिर से जी उठाया, और उसक मसी इश्व में अपनी दया के रूप में हम पर दर्शाया है, परमेश्वर के अनुगरा द्वारा अपने विश्वास के कारण तुम्हारा उधार हुआ है, या तुम्हें तुम्हारी और से प्राप्त नहीं हुआ है, बलकि यह तो परमेश्वर का वर्दान है, या हमारे क ये कर्मों का परिनाम नहीं है कि हम इसका गर्व कर सकें क्योंकि परमेश्वर हमारा स्रिजनहार है उसने मसी इशु में हमारी स्रिष्टी इसलिए की है कि हम नेक काम करें जिने परमेश्वर ने पहले से ही इसलिए तयार किया हुआ है कि हम उन्ही को करते हुए अपना जीवन इसलिए याद रखो, वे लोग जो अपने शरीर में माना हाथों द्वारा किये गए खतने के कारण अपने आपको खतना युक्त बताते हैं, विधर्मी के रूप में जन में तुम लोगों को खतना रहित कहते थे, उस समय तुम बिना मसी के थे, तुम इसराइल की विरादरी स बाहर थे, परमेशवर ने अपने भक्तों को जो वचन दिये थे, उन पर अधारित वाचा से अंजाने थे, तथा इस संसार में बिना परमेशवर के निराश जीवन जीते थे, किन्तु अब तुम्हें, जो कभी परमेशवर से बहुत दूर थे, मसी के बलिदान के द्वारा मसी इशू में तुम्हारी स्थिती के कारण परमेश्वर के निकट ले आया गया है यहुदी और गैर यहुदी आपस में एक दूसरे से नफरत करते थे और अलग हो गये थे फिक ऐसे जैसे उनके बीच कोई दिवार खड़ी हो किन्तु मसी ने सोय अपनी देह का बलिदान देकर नफरत की उस दिवार को गिरा दिया उसने ऐसा तब किया जब अपने समुचे नियमों और विवस्थाओं के विधान को समाप्त कर दिया उसने ऐसा इसलिए कि वह अपने में इन दोनों को ही एक में मिला सकें और इस प्रकार मिलाब करा दे कुरूस पर अपनी मृत्यू के द्वारा उसने उस घिना का अंत कर दिया और उन दोनों को परमेश्वर के साथ उस एक देह में मिला दिया और कुरूस पर अपनी मृत्तु के द्वारा बैरभाव का नाश करके एक ही देह में उन दोनों को संयुक्त करके परमेश्वर से फिर मिला दे। सो आकर उसने तुम्हें जो परमेश्वर से बहुत दूर थे और जो उसके निकड़ थे उन्हें शांती का सूसमचार सुनाया क्योंकि उसी के द्वारा एक ही आत्मा से परमपिता के पास तक हम दोनों की पहुँच हुई। परिनाम स्वरूप अब तुम ना अंजान रहे और नहीं पराये बलकि अब तो तुम संत जनों के स्वदेशी संगी साथी हो गये हो। तुम एक ऐसा भवन हो जो प्रेरितों और नवियों की निव पर खड़ा है। तथा स्वय मसी इशू जिसका अत्यंत महत्यपुन कोने का पत्थर है। मसी में स्थित एक ऐसे इस्थान की रचना के रूप में दूसरे लोगों के साथ तुम्हारा भी निर्मान किया जा रहा है। जहां आत्मा के द्वारा स्वय परमेश्वर निवास करता है। इफिसियों अध्यायतिन इसलिए मैं पॉलुस तुम गैर यहोदियों के लिए मसी इशू के हितू बंदी बना हूँ। तुम्हारे कल्यान के लिए परमेश्वर ने अनुगरा के साथ जो काम मुझे सौपा है उसके बारे में तुमने अवश्य ही सुना होगा कि वा रहस्य मैं योजना दीव्य दर्सन द्वारा मुझे जनाई गई थी जैसा कि मैं तुम्हें संक्षेप में लिखी चुका हूँ और यदि तुम उसे पढ़ोगे तो मसी विश्यक रहस्य पुन सत्य में मेरी अंतर द्रिष्टी की समझ तुमें हो जाएगी यह रहस्य पीछली पीड़ी के लोगों को वैसे नहीं जनाय गया था जैसे अब उसके अपने पवित्र प्रेरितों और नभियों को आत्मा के द् अचन हमें दिया गया है उसमें सहभागी हैं सू समचार के कारण मैं उस सू समचार का प्रचार करने वाला एक सेवक बन गया जो उसकी शक्ति के अनुसार परमेश्वर के अनुगरा के वर्दान सोरूप मुझे दिया गया था यद्यपी सभी संथ जनों में मैं छोटे से भी छोटा हूँ किन्तु मसी के अनन धन रुपी सू समचार का गैर यहुद्यों में प्रचार करने का यह अनुगरा मुझे दिया गया कि मैं सभी लोगों के लिए उस रहसेपुन योजना को इस्पश्ट करूँ जो सब कुछ के सिर्जानहार परमेश्वर में स्रिष्टि के प्रारम से ही छिपी हुई थी ताकि वह स्वर्गिक छेत्र की शक्तियों और प्रशासकों को अब उस परमेश्वर के बहुविद ज्ञान को कलिसया के द्वारा प्रगट कर सके यह उस सनातन प्रयोजन के अनुसार संपन हुआ जो उसने हमारे प्रभू मसी इशु में पूरा किया था मसी में विश्वास के कारण हम परमेश्वर तक भरोसे और निर्भिक्ता के साथ पहुँच रखते हैं इसलिए मैं प्राथना करता हूँ कि तुम्हारे लिए मैं जो यातनाय भोग रहा हूँ उन से आशा मत छोड़ बैठना क्योंकि इस यातना में ही तो तुम्हारी महिमा है इसलिए मैं परमपिता के आगे जुकता हूँ उसी से स्वर्ग में या धर्ती पर के सभी वन्ष अपने अपने नाम ग्रहन करते हैं मैं प्राथना करता हूँ कि वह महिमा के अपने धन के अनुसार अपनी आत्मा के द्वारा तुम्हारे भीतरी व्यतित्यों को शक्ति पूर्वक सुद्रिड करें और विश्वास के द्वारा तुमारे हिर्देओं में मसी का निवास हो तुमारी जणे और न्यू प्रेम पर टिकें जिसे से तुमें अन्य सभी संत जनों के साथ या समझने की शक्ति मिल जाए कि मसी का प्रेम कितना व्यापक, विश्त्रित, विशाल और गंभीर है और तुम मसी के उस प्रेम को जान लो जो सभी प्रकार के ज्यानों से परे है ताकि तुम परमेश्वर की सभी परिपूनताओं से भर जाओ अब उस परमेश्वर के लिए जो अपनी उस शक्ति से जो हमें काम कर रही है जितना हम मांग सकते हैं या जहां तक हम सोच सकते हैं उससे भी कहीं अधिक कर सकता है उसकी कलीसिया में और मसी इश्व में अनन्थ पीडियों तक सदा सदा के लिए महिमा होती रहे आमीन इफिसियों अध्याचार इसलिए मैं जो प्रभू का होने के कारण बंदी बना हुआ हूँ तुम लोगों से प्राथना करता हूँ कि तुम्हें अपना जीवन वैसे ही जीना चाहिए जैसा कि संतों के अनुकुल होता है सदा नमरता और कोमलता के साथ धैर्य पूर्वक आशरन करो एक दूसरे की प्रेम से सहते रहो वा शान्ती जो तुम्हें आपस में बांधती है उससे उत्पन आत्मा की एक्ता को बनाय रखने के लिए हर प्रकार के यत्न करते रहो देह एक है और पवीत्र आत्मा भी एक ही है ऐसे ही जब तुम्हें भी बुलाय गया तो एक ही आशा में भागिदार होने के लिए ही बुलाय गया एक ही प्रभू है एक ही विश्वास है और है एक ही बप्तिस्मा परमिश्वर एक ही है और वह सब का पिता है वही सब का स्वामी है हर किसी के द्वारा वही क्रियाशील है और हर किसी में वही समाया है हम में से हर किसी को उसके अनुगरा का एक विशेश उपाहार दिया गया है जो मसी की उदारता के अनुकुल ही है इसलिए शास्त्र कहता है उसने विजई को उचे चड़ बंदी बनाया और उसने लोगों को अपने आनन्दी वर दिये अब देखो जब वह कहता है उचे चड़ तो इसका अर्थ इसके अतिरिक क्या है कि वह धर्ती के नीचले भागों पर भी उत्रा था जो नीचे उत्रा था वह वही है जो उचे भी चड़ा था इतना उचा कि सभी आकाशों से भी उपर ताकि वह सब कुछ को संपून कर दे उसने स्वय ही कुछ को प्रेरित होने का वर्दान दिया तो कुछ को नभी होने का तो कुछ को सुसमचार के प्रचारक होने का तो कुछ को परमेश्वर के जनों की सुरक्षा और शिक्षा का मसी ने उन्हें ये वर्दान संथ जनों की सेवा कार्य के हितु तयार करने को दिये ताकि हम जो मसी की दे हैं आत्मा में और दिड़ हो जब तक कि हम सभी विश्वास में और परमेश्वर के पुत्र के ज्यान में एकाकार होकर परिपक्व पुरुष बनने के लिए विकास करत देवे मसी के संपून गारों की उचाई को न छूलें, ताकि हम ऐसे बच्चे ही न बने रहें, जो हर किसी ऐसी नई शिक्षा की हवा से उच्छाले जाएं, जो हमारे रास्ते में बहती है, लोगों के छलपून, वेवार से, ऐसी धुर्तता से, जो ठगी से भरी योजनाओं क परेरित करती हैं, इधर उधर भक्का दिये जाते हैं, बलकि हम प्रेम के साथ सत्य बोलते हुए, हर प्रकार से मसी के जैसे बनने के लिए विकास करते जाएं, मसी सीर है, जिस पर समूची देह निरभर करती है, या देह उससे जुर्ति हुई, प्रत्यक साहयक नत्स से और जब इसका हर अंग जो काम उसे करना चाहिए उसे पूरा करता है तो प्रेम के साथ समुची देह का विकास होता है और यह देह स्वें सुद्रिड होती है मैं इसलिए यह कहता हूँ और प्रभु को शाक्षी करके तुम्हें चेतावनी देता हूँ कि उनके व्यर्थ के विचारों के साथ अधरिमों के जैसा जीवन मत जीते रहो उनकी बुद्धी अंधकार से भरी है वे परमेश्वर से मिलने वाले जीवन से दूर हैं क्योंकि वे अबोध हैं और उनके मन जड़ हो गए हैं लज्ज की भावना उनमें से जाती रही है और उनोंने अपने को इंद्रिय उपासना में लगा दिया है बिना कोई बंधन माने वे हर प्रकार की अब पवित्रता में जुटे हैं किन्तो मसीग के विशय में तुमने जो जाना है वा तो ऐसा नहीं है मुझे कोई संदे नहीं है कि तुमने उसके विशय में सुना है और वा सत्य जो इश्व में निवास करता है उसके अनुसार तुमें उसके शिश्यों के रूप में शिक्षित भी किया गया है जहां तक तुमारे पुराने जीवन प्रकार का संबन्द है तुमें शिक्षा दी गई थी कि तुम अपने पुराने व्यक्तित्तों को उतार फेको जो उसकी भटकाने वाली च्छाओं के कारण फ्रष्ट बना हुआ है जीसे से बुद्धी और आत्मा में तुमें नया किया जा सके और तुम उस नय स्वरूप को धारन कर सको जो परमिश्वर के अनुरूप सचमुच धार्मिक और पवित्र बनने के लिए रचा गया है तुम लोग जुट बलने का त्याग कर दो अपने साथियों से हर किसी को सच बोलना चाहिए क्योंकि हम सबी एक शरीर के ही अंग हैं क्रोध में आकर पाप मत कर बैठो सूरज ढलने से पहले ही अपने क्रोध को समाब कर दो शैतान को अपने पर हावी मत होने दो जो चोरी करता आ रहा है वा आगे चोरी न करे बलकि उसे काम करना चाहिए सुए अपने हाथों से कोई उप्योगी काम ताकि उसके पास जिसे आशेक्ता है उसके साथ बांटने को कुछ हो सके तुमारे मुख से कोई अनुचित शब नहीं निकलना चाहिए बलकि लोगों के विकास के लिए जिसकी अपेक्षा है ऐसी उत्तम बात ही निकलनी चाहिए ताकि जो सुने उनका उससे भला हो परमेश्वर की पवित्र आत्मा को दुखी मत करते रहो क्योंकि परमेश्वर की संपती के रूप में तुम पर छुटकारे के दिन के लिए आत्मा के साथ मुहर लगा दिया गया है समुची करवाहट, जुझलाहट, क्रोध, चीक चिलाहट और निंदा को तुम अपने भीतर से हर तरह की बुराई के साथ निकाल बाहर फेको परस पर एक दूसरे के प्रति दयालू और करुणावान बनो था आपस में एक दूसरे के अपराधों को वैसे ही शमा करो जैसे मसी के साथ जीयो फिक वैसे ही जैसे मसी ने हमसे प्रेम किया है और अपने आपको मधूर गंद भेंट के रूप में हमारे लिए परमेश्वर को अर्पित कर दिया है तुमारे बीच बेविचार और हर किसी तरह की अपवित्रता अत्वा लालज की चर्चत तक नहीं चलनी चाहिए जैसा कि संत जनों के लिए उचित ही है तुम्में न तो अस्लिल भासा का प्रेयोग होना चाहिए ना मुर्खता पुन बाते या भद्दा हसी ठट्टा ये तुमारे अनुकुल नहीं है बलकि तुमारे बीच धनिवाद ही दिये जाएं क्योंकि तुम निश्य के साथ या जानते हो कि ऐसा कोई भी व्यक्ति जो दुराचारी है अपवित्र है अथ्वा लालची है जो एक मूर्ती पुज़क होने जैसा है मसी के और परमेश्वर के राज्य का उत्राधिकार नहीं पा सकता देखो तुम्हे कोरे शब्दों से कोई छल न ले क्योंकि इन बातों के कारण ही आज्या का उलंगन करने वालों पर परमेश्वर का कोफ होने को है इसलिए उनके साथ ही मत बनो यह मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक समय था जब तुम अंधकार से भरे थे किन्तु अब तुम प्रभु के अनुयाई के रूप में जोती से परिपून हो इसलिए प्रकाश पुत्रों का सा आचरन करो हर प्रकार के धार्मिक्ता नेकी और सत्य में जोती का प्रतिफलन दिखाई देता है हर समय या जानने का जतन करते रहो कि परमेश्वर को क्या भाता है ऐसे काम जो अंधकार पून है उन बेकार के कामों में हिस्सा मत बटाओ बलकि उनका भांडा फोड करो क्योंकि ऐसे काम जिन्हें वे गुप चुप करते हैं उनके बारे में की गई चर्चा तक लज्ज की बात है जियोती जब प्रकाशित होती है तो सब कुछ दृश्यमान हो जाता है और जो कुछ दृश्यमान हो जाता है वा स्वय जोती ही बन जाता है इसलिए हमारा भजन कहता है अरे जाग ए सोने वाले मृतकों में से जी उठ बैट तेरे ही सिर्थ स्वैम मसी प्रकाशित होगा इसलिए सौधानी के साथ देखते रहो कि तुम कैसा जीवन जी रहे हो विवेखिन का सा आचरन मत करो बल्कि बुद्धिमान का सा आचरन करो जो हर आउसर का अच्छे कर्म करने के लिए पूरा-पूरा उप्योग करते हैं क्योंकि ये दिन बुरे हैं इसलिए मूर्ख मत बनो बल्कि यह जानो कि प्रभू की इच्छा क्या है मदिरा पान करके मत वाले मत बने रहो क्योंकि इससे कामुकता पैदा होती है इसके विपरित आत्म से परिपूर्ण हो जाओ आपस में भजनों इस्तूतियों और आध्यात्मिक गीतों का परस पर आदान प्रदान करते रहो अपने मन में प्रभू के लिए गीत गाते उसकी इस्तूति करते रहो हर किसी बात के लिए हमारे प्रभू इस्तु मसी के नाम पर हमारे परम पिता परमेश्वर का सदा धन्यवाद करो मसी के प्रति सम्मान के कारण एक दूसरे को समर्पित हो जाओ हे पत्नियों अपने अपने पतियों के प्रती ऐसे समर्पित रहो जैसे तुम प्रभु को समर्पित होती हो क्योंकि अपनी पत्नी के उपर उसका पती ही प्रमुख है वैसे ही जैसे हमारी कलीशिया का सिर मसी है वा स्वई ही इस देह का उधार करता है जैसे कलिसिया मसी के अधीन है वैसे ही पत्नियों को सब बातों में अपने अपने पत्यों के प्रती समर्पित रहना चाहिए हे पत्यों अपनी पत्नियों से प्रेम करो वैसे ही जैसे मसी ने कलिसिया से प्रेम किया और अपने आपको उसके लिए बली दे दिया ताकि वा उसे प्रभू की सेवा में जल में इसनान करा के पवित्रकर हमारी घोशना के साथ परमेश्वर को अरपित कर दे इस प्रकार वा कलिसिया को एक ऐसी चमचमाती दुलहन के रूप में स्वय के लिए प्रस्तुत कर सकता है जो निश्कलंख हो जुरियों से रहित हो या जिसमें ऐसी और कोई कमी न हो बल्कि वा पवित्र हो और सर्वता निर्दोश हो पतियों को अपनी अपनी पत्नियों से उसी प्रकार प्रेम करना चाहिए जैसे वे स्वय अपनी देहों से करते हैं जो अपनी पत्नी से प्रेम करता है वा स्वय अपने आप से ही प्रेम करता है कोई अपनी दे से तो कभी घिना नहीं करता बल्कि वा उसे पालता पोस्ता है औ पस्त्र कहता है एसलिए एक पुरुष अपने माता पिता को छोड़कर अपनी पत्नी से बंद जाता है और दोनों एक दे हो जाते हैं यह रहस्यपुन सत्य पहुत महत्यपून हैं और मैं तुम्हें बताता हूं कि यह मसी और कलिसिया पर भी लागू होता है सो कुछ भी हो तुम में से हर एक को अपनी पत्नी से वैसे ही प्रेम करना चाहिए जैसे तुम स्वय अपने आपको करते हो और एक पत्नी को भी अपने पती का डर मानते हुए उसका आदर करना चाहिए इफिसियों अध्याचे हे बालकों प्रभु में आस्था रखते हुए माता-पिता की आग्या का पालन करो क्योंकि यही उचीत है अपने माता-पिता का सम्मान कर यह पहली आग्या है जो इस प्रतिग्या से भी युक्त है तेरा भला हो और तू धर्ती पर चिरायू हो और हे पिताओं तुम भी अपने बालकों को क्रोध मत दिलाओ बलकि प्रभु से मिली शिक्षा और निर्देशों को देते हुए उनका पालन पोशन करो हे सेव को तुम अपने संसारिक स्वामियों की आग्या निश्कपट हिर्देश से भै और आदर के साथ उसी प्रकार मानो जैसे तुम मसी की आग्या मानते हो केवल किसी के देखते रहते ही काम मत करो जैसे तुम्हे लोगों के समर्थन की आवशकता हो बलकि मसी के सेवक के रूप में काम करो जो अपना मन लगाकर परमेश्वर की इच्छा पूरी करते हैं उत्सा के साथ एक सेवक के रूप में ऐसे काम करो जैसे मानो तुम लोगों की नहीं प्रभू की सेवक कर रहे हो याद रखो तुम में से हर एक चाहेवा सेवक या सोतंत्र है यदि कोई अच्छा काम करता है तो प्रभू से उसका प्रतिफल पाएगा हे स्वामियों तुम भी अपने सेवकों के साथ वैसा ही वेवहार करो और उन्हें डराना धमकाना छोड़ दो याद रखो उनका और तुम्हारा स्वामी स्वर्ग में है और वा कोई पक्षपात नहीं करता मतलब या है कि प्रभू में स्थित होकर उसकी असिम शक्ती के साथ अपने आपको शक्तिशाली बनाओ परमेश्वर के संपून कवच को धारन करो ताकि तुम शैतान की योजनाओं के सामने टिक सको क्योंकि हमारा संगर्ष मनुसियों से नहीं है बलकि शाषकों, अधिकारियों, इस अंधकारपुन युग की आकाशी शक्तियों और अंबर की दुष्टात्मिक शक्तियों के साथ है इसलिए परमेश्वर के संपून कवच को धारन करो ताकि जब बुरे दिन आएं तो जो कुछ संभव है उसे कर चुकने के बाद तुम दिर्टा पूरवक अडिक रह सको सो अपनी कमर पर सत्य का फेंटा कस कर धार्मिक्ता की जिलम पहन कर तथा पैरों में शांती के सूसमचार सुनाने की तथ परता के जूते धारन करके तुम लोग अटरल खड़े रहो इन सबसे बड़ी बात यह है कि विश्वास को ढाल के रूप में ले लो जिसके द्वारा तुम उन सभी जलते तीरों को बुझा सकोगे जो बदी के द्वारा छोड़े गए हैं छुटकारे का शिरस्त्रान पहन लो और परमेश्वर के संदेश रूपी आत्म की तलवार सवधान रहो तथा सभी संतों के लिए प्राथना करो और मेरे लिए भी प्राथना करो कि मैं जब भी अपना मूख खोलूं मुझे एक सू संदेश प्राप्त हो ताकि निर्भैता के साथ सू समचार के रहस्यपून सत्य को प्रगट कर सकूं इसी के लिए मैं जंजीरों में जखड़े वे राजदुद के समान सेवा कर रहा हूं प्राथना करो कि मैं जिस प्रकार मुझे बोलना चाहिए उसी प्रकार निर्भैता के साथ सू समचार का प्रवशन कर सकूं तुम भी मैं कैसा हूं और क्या कर रहा हूं इसे जान जाओ सो तुखिकुस तुमें सब प्रभू में श्थित एक विश्वास-पुन सेवक है इसलिए मैं उसे तुम्हारे पास भेज रहा हूं ताकि तुम मेरे समाचार जान सको और इसलिए भी कि वा तुम्हारे मन को शांति दे सके है ये भाईयों, तुम सब को परमपिता परमेश्वर और प्रभुई इश्व मसी की ओर से विश्वास, शांती और प्रेम प्राफ्थ हो, जो हमारे प्रभुई इश्व मसी से अमर प्रेम रखते हैं, उन पर परमेश्वर का अनुग्रा होता है। झाल Сबस्वाइब होता है, प्राफ्थ होता है, युर्ण का लाईयों, जुम सब की ओर मातłos है, उन प्रेमेश्वर थेका खら जाँक है this राईयों, प्रेमेश्वराभूण मसी ओर से अमर शैसावर का कि, विश्वराभूम प्रेमी, युरा प्रेमेश्वर जों सब की ओ Songई